aam aadmi party के राज्यसभा नेता संजय सिंह ने आज एक बार फिर से केंद्र सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ये कहा है कि देश की जनता से छिपाकर केंद्र सरकार ने हजारों करोड़ों का भ्रष्टाचार किया है। ये भ्रष्टाचार बीजेपी ने इलेक्टोरल बॉन्ड के नाम पर किया है। घोटाले के लिए केंद्र सरकार ने नियमों में बदलाव किया और हजारों करोड़ों रुपए के टैक्स की छूट दी गई। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को शुक्रिया कहते हुए ये कहा कि सर्वोच्च न्यायालय ने जहां जहां इन्होंने डेटा छुपा कर रखा था उसे वहां से निकालकर जनता के सामने रखा है। संजय सिंह ने यह भी कहा है कि तैंतीस कंपनियां ऐसी हैं जिन्होंने सात साल में एक लाख करोड़ रुपए का घाटा उठाया और भाजपा को चार सौ पचास करोड़ रुपए का चंदा दिया है। सत्रह कंपनियां ऐसी हैं जिन्होंने या तो शून्य टैक्स चुकाया है या फिर उन्हें टैक्स में छूट मिली है। छह कंपनियों ने भाजपा को छह सौ करोड़ रुपए का चंदा दिया है। एक कंपनी ने अपने मुनाफे से तीन गुना ज्यादा भी चंदा दिया है। ऐसे कई और भी कंपनियों का जिक्र करते हुए उन्होंने भाजपा को टारगेट किया।
मैं बार बार ये कहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी को भ्रष्टाचार से कोई परहेज नहीं है, बल्कि भ्रष्टाचार की सबसे बड़ी संरक्षक पार्टी कोई अगर है तो वो है भारतीय जनता पार्टी। ये बात इलेक्टोरल बॉन्ड में भी सामने आ गई। ये बात इस बात से भी साबित होती है कि अपने चंद पूंजीपति दोस्तों का भारत की सरकार ने और प्रधानमंत्री जी ने पंद्रह लाख करोड़ रुपए माफ किया, साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए बैंकों के सेटलमेंट के जरिए चंद पूंजीपतियों का माफ किया गया। लेकिन उससे भी बड़ा मामला जो पूरे देश को हैरान कर देगा कि जिस टू जी के खिलाफ खुद भारतीय जनता पार्टी के लोग चौराहे चौराहे पे, गली मोहल्ले में भारत के प्रधानमंत्री से लेकर पूरी पार्टी तक आंदोलन कर रही थी, प्रदर्शन कर रही थी, आवाज उठा रही थी और बार बार ये कह रही थी कि ये तरीका ठीक नहीं है, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व की जो पॉलिसी है वो गलत है। यही आरोप था। और दो हज़ार बारह में माननीय सर्वोच्च न्यायालय का ऐतिहासिक जजमेंट आया। उन्होंने कहा कि स्पेक्ट्रम जो बांटे जाएंगे उसकी नीलामी होनी चाहिए, उसका ऑक्शन होना चाहिए, उसको फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व के बेसिस पे नहीं देना चाहिए। लेकिन मोदी जी और उनकी सरकार, भारत के प्रधानमंत्री पूरे देश के सामने आज बेनकाब हो गए। इन्होंने दो हज़ार तेईस में जब डेढ़ सौ सांसद सदन से बाहर थे, उस समय वही नीति जिसके खिलाफ प्रधानमंत्री जी थे, वही नीति जिसके खिलाफ भारतीय जनता पार्टी थी, वही नीति पास कर दी, पहले आओ पहले पाओ की नीति। एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसेस से स्पेक्ट्रम लाइसेंस देने की नीति देश की संसद में उस समय पास की गई जब लोकतंत्र की हत्या करके डेढ़ सौ सांसदों को निलंबित करके बाहर किया गया था। और अब सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए तो सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए, कहने लगे फाइव जी का जो लाइसेंस है स्पेक्ट्रम का, वो लाइसेंस हमको पहले आओ पहले पाओ की नीति के आधार पर, यानी कि एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसेस के आधार पर वो लाइसेंस देने की हमें अनुमति दी जाए। पहले कानून पास किया और अब सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए। मानी मानी सर्वोच्च न्यायालय के भी निर्णय लोग नहीं मानते।